आपने कई बार सुना होगा कि प्रेगनेंसी के दौरान करवट लेकर ही सोना चाहिए और करवट लेकर ही उठना चाहिए। इसके साथ ही आपको कैसा चलना चाहिए, आपको एकदम नहीं उठना चाहिए और आपको कितनी मात्रा में झुकना चाहिए और कौन-कौन सी सावधानियाँ रखनी चाहिए प्रेगनेंसी के दौरान, आज हम यहाँ पर वही बात करेंगे। प्रेगनेंसी के दौरान आपको कितना झुकना चाहिए और कितना नहीं और आपको क्या करना चाहिए, ऐसी कौन सी बातें हैं जिनको आप ध्यान रख सकते हैं जिससे आप और आपका बेबी सेफ रहे। हम यहाँ पर वही बात करेंगे, तो आप वीडियो को पूरा वॉच ज़रूर कीजिए, तभी आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल पाएगी। बहुत सारी महिलाओं को प्रेगनेंसी कंसीव के बाद आपने देखा होगा वो बिल्कुल सीधे लेटे रहते हैं, क्योंकि उनको एकदम आदत नहीं रहती है, क्योंकि शरीर में एकदम परिवर्तन होता है। तो फर्स्ट से थर्ड मंथ तो आप देखेंगे कि कई महिलाएँ सीधी सोती हैं, बिल्कुल उनको करवट लेने की आदत नहीं रहती है, तो वो उल्टे सोती हैं। लेकिन प्रेगनेंसी कंसीव करने के बाद ये तरीका बिल्कुल गलत हो जाता है, क्योंकि प्रेगनेंसी के बाद अगर आप चाहते हैं कि बेबी को शरीर में ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में मिले, उसकी ग्रोथ अच्छे से हो, तेज़ी से हो, तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो प्रेगनेंसी के अंदर बच्चे और आपकी सेफ्टी के लिए काफ़ी ज़रूरी है। प्रेगनेंसी कंसीव के बाद हमेशा सलाह दी जाती है कि बाईं यानी लेफ़्ट उल्टे हाथ की तरफ आपको करवट लेकर सोना चाहिए। इससे आपको और आपके बेबी को काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं, क्योंकि आपके सोने के बाद ही बेबी की जो ग्रोथ है वो ज़्यादा तेज़ी से होती है। बेबी अक्सर ज़्यादा उसी में मूवमेंट करते हैं। आपने सुना होगा जैसे ही लेबर पेन शुरू होता है और बेबी हेड डाउन पोजीशन करता है तो कहा जाता है कि बाईं करवट यानी उल्टे हाथ की तरफ महिला को सुलाना चाहिए। इससे बेबी को नीचे सरकने में हेल्प मिलती है, बेबी को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन मिलता है, उसको सांस लेने में हमें हेल्प मिलती है और उसका जो ब्लड सर्कुलेशन रहता है शरीर के अंदर वो भी तेज़ी से होता है। तो आपको बाईं करवट ही सोना चाहिए। अगर आपने प्रेगनेंसी के फर्स्ट फर्स्ट से थर्ड मंथ में आप दाईं करवट भी सो सकते हैं, यानी कि आपको राइट साइड भी सो सकते हैं। आपको देखा जाए जो कंफर्ट लगता है, अगर आपको राइट लगता है तो आप राइट भी सो सकते हैं, लेफ़्ट लगता है तो लेफ़्ट भी सो सकते हैं। लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि आपको बिल्कुल सीधे नहीं सोना है, इससे बेबी को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है, ब्लड सर्कुलेशन है जो थोड़ा रुक रुक कर होता है, पर्याप्त मात्रा में उसको जो ब्लड है उसकी नसों तक पर्याप्त मात्रा में नहीं पहुंच पाता है। तो आप उल्टे भी ना सोइए, क्योंकि इससे भी बेबी को थोड़ा सा जो सेफ रहता है वो नहीं रहता है। बेबी को पर्याप्त मात्रा में ब्लड सर्कुलेशन नहीं मिल पाता है, ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है। तो आपको बाईं करवट या दाईं करवट ही सो सकते हैं, जिधर आपको कंफर्टेबल लगे। लेकिन जैसे जैसे आपके फोर मंथ से सिक्स मंथ होती है प्रेगनेंसी का, यानी कि आपको सेकेंड ट्राइमेस्टर में जब आप जाते हैं तो आपको और कुछ जब बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है कि आप उस समय तो बिल्कुल भी सीधे ना सोइए, क्योंकि इससे आपको पीठ में दर्द हो सकती है, आपको खाना पचाने में दर्द हो सकता है, आपके जो जोड़ों पर पूरा भार आ जाता है बेबी का, आपको बार बार पेन हो सकता है, ठीक से नींद नहीं आ सकती है और इसके साथ ही आपको जो डाइजेशन सिस्टम की भी प्रॉब्लम हो सकती है अगर आप प्रेगनेंसी के दौरान ज़्यादा सीधे सोते हैं तो। यहाँ तक कि आप अगर सोते हैं, सोने के बाद अगर आप फर्स्ट से थर्ड मंथ में सोते हैं या फोर मंथ में भी सोते हैं, अभी आपकी आदत नहीं लगी है तो आपको करवट लेकर ही उठना चाहिए। इसके साथ आपको अगर आपके पैरों में बहुत अधिक दर्द है या कंधों में दर्द है तो आप एक काम कर सकते हैं कि पैरों के बीच में एक पिलो बड़ा वाला या छोटा ब्लैंकेट लगाकर सो सकते हैं। इससे होता ये है कि जो आपके कंधों में दर्द है या पैरों में दर्द है उसमें आपको रिलीफ मिलेगा, उसमें ज़्यादा पेन नहीं होगा, आपको आराम मिलेगा। तो आप पैरों के बीच में पिलो ज़रूर लगाइए। पैरों के बीच में एक पिलो रहता है तो बेबी को काफ़ी सपोर्ट मिलता है, उसको ब्लड सर्कुलेशन तेज़ी से होता है और जैसे ही फर्स्ट से थर्ड मंथ आपका ख़त्म होता है, फोर मंथ लगता है तो बेबी की जो ग्रोथ है वो काफ़ी तेज़ी से हो जाती है, बेबी तेज़ी से बढ़ता है और ज़्यादातर आप सोते हैं उस दौरान बेबी की जो ग्रोथ है, उसका डेवलपमेंट है वो ज़्यादा तेज़ी से होता है। दिन के अकॉर्डिंग आप चलते हैं, खाते हैं, पीते हैं, उसके अकॉर्डिंग जैसे ही आप सोते हैं उस समय बेबी की जो ग्रोथ है वो तेज़ होती है। उस समय बहुत हद तक महिलाओं को मूवमेंट महसूस होती है क्योंकि आप भी रिलैक्स करते हैं, बेबी भी उस समय उसको काफ़ी अच्छी जगह मिल जाती है टमी के अंदर रिलैक्स करने के लिए। दिन भर आप जैसे ही काम करते हैं तो आपको भी कुछ मूवमेंट उसकी फील नहीं होगी, लेकिन जैसे ही आप कुछ खाकर या खाना खाकर या पानी पीकर तुरंत लेटते हैं तो आपको बेबी की मूवमेंट तुरंत दे सुनाई दे सकती है। तो आप दोनों करवट सो सकते हैं, दाएँ भी सो सकते हैं बाएँ भी, लेकिन कोशिश कीजिए कि आप थोड़े समय के लिए बाईं करवट लेफ़्ट साइड ज़रूर सोइए अगर आप राइट साइड सोते हैं तो। इसके काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं जो हमने जाने, आप ये टिप्स को ज़रूर फॉलो करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।